मैं आज शरद पवार को पूछने आया हूं, पवार साहब 10 साल तक आप महाराष्ट्र में आपकी सरकार थी, केंद्र में भी आपकी सरकार थी, 10 साल तक आपने महाराष्ट्र को क्या दिया? जरा हिसाब लेकर आइए, 10 साल में क्या दिया? झूठे वादों के अलावे आपने कुछ नहीं दिया। भाई और बहनों, यूपीए के 10 साल में महाराष्ट्र को केंद्र से 1,91,000 करोड़ मिला था, सिर्फ 1,91,000। कितना मिला था जरा जोर से बोलो तो, और जोर से बोलो, घर घर जाकर बताना है कितना मिला था। एक मिनट, कितना मिला था फिर से बोलो। नरेंद्र मोदी जी ने 10 साल में 14 से 24 में 10,05,000 करोड़ रुपया महाराष्ट्र को देने। और पवार साहब, अगर हिसाब पे भरोसा नहीं है तो पुणे का कोई चौराहा तय कर लो, हमारा मुरली माहौल हिसाब लेकर खड़ा हो जाएगा, पाई पाई का हिसाब। मैं आज भाइयों बहनों 10 लाख करोड़ का हिसाब लेकर आया हूं, 10 लाख करोड़ का। ना उन्होंने मुंबई के लिए किया, खुद नासिक के लिए किया, ना पूना के लिए किया, ना नागपुर के लिए। चारों शहरों का विकास अगर किसी ने किया तो नरेंद्र मोदी सरकार ने किया। हमने रोडवेज के लिए 75,000 करोड़ दिया, रेलवे के लिए 2,10,000 करोड़ दिया। ये रेलवे मंत्री यहां बैठे, जोर से ताली बजाओ जरा, जोर से ताली बजाओ। और 1 लाख करोड़ का मुंबई अहमदाबाद बुलेट ट्रेन मैंने 10 लाख करोड़ में नहीं गिना है, और 4,000 करोड़ एयरपोर्ट के विकास के लिए दिया। 6 लेन का अटल बिहारी वाजपेयी सेवारी नया सेवा अटल सेतु का उद्घाटन हुआ, 11,000 करोड़ का पालकी मार्ग बना, रेलवे के 5800 किलोमीटर के 34 नए प्रोजेक्ट आए, 561 करोड़ से महाराष्ट्र में 9 एयरपोर्टों का रिनोवेशन हुआ। मत्स्य पालन के लिए, सिर्फ मत्स्य पालन के लिए 2600 करोड़ रुपया और 1,80,000 मछुआराओं के लिए बड़े बड़े मत्स्य केंद्र बनाने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने। और पवार साहब, आप कहते हो कि आपने विकास किया, ये महाराष्ट्र के सहकारी साकर कारखाने महाराष्ट्र के किसानों का समृद्धि का राजमार्ग। 10 साल तक पवार साहब, आप कृषि मंत्री, सहकारिता मंत्री थे, 10 साल तक 10,000 करोड़ का इनकम टैक्स का प्रश्न आप सॉल्व नहीं कर पाए थे। मैं सहकारिता मंत्री गया, मोदी जी के पास फाइल लेकर गया, 1.5 मिनट में 10,000 करोड़ का साकर कारखानाओं का काम नरेंद्र मोदी। आप जो 10 साल तक नहीं कर पाए वो मोदी जी ने 1.5 साल में किया। महाराष्ट्र सरकार ने भी नया बजट पारित किया। मोदी जी ने नारी शक्ति वंदन अधिनियम से बहनों को विधानसभा और लोकसभा में 33% आरक्षण दिया और देवेंद्र फडणवीस ने माझी लाड़की बहन कर कर हर बहन को 1500 रुपया हर महीने भेजने की शुरुआत। अब पवार साहब कहते हैं इसमें नया क्या है, मैं भी मानता हूं इसमें नया क्या है, तो आपने क्यों नहीं किया भला बताइए? आपने करना चाहिए था ना। अब चिंता मत करो पवार साहब, महाराष्ट्र की जनता आपको करने का मौका भी नहीं देने वाली है।